बीस्ट लाइफ एक फ्रॉड है, बीस्ट लाइफ का जो कंपनी है वो एक स्कैम है, क्या ये टाइम सफिशन नी है, पूरा पूरा स्टाउक चेंज कर देने में, ये पूरा स्टाउक चेंज करके अच्छा वाला माल डाल देंगे, मतलब उनका स्टाउक आ रहा है और आते का दंदा हो जाता है ये है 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 हलो और नमस्तु सभी को मेरा नामे प्रतेक वेल्कम बैक टू अनदर एपिसोड देखो तीन या चार सालों में मैंने एक ही अच्छा आज़त एडप्ट किया है इतने लॉंग टाइम में जो कि सबहुत कर पानी पिना बहГरा फ्रियस फिल होता है अगर मैं बैंगलॉर में रहा हूं तो बैंगलॉर में 5 5 मी'll पानी पी फीटा हूं अगर मैं में बैंगलॉर में नहीं हूं तब एक या ज़े घ्र ग्लस मतने दावार्द है इतना है वस पीते है वस पर घ्र आज के! व I started working out in the mornings watching a few influences लेगिन हभी तक मैं सुबाउट कर इस तीज को अड़ाप ने कर पाया ठीक से सुबाउट कर मैं हमेशा वर्काउट नहीं कर पाता है जब जब मैं वीडियो पनाता हूँ तब तब मैं प्रॉपर करता हूँ जब नहीं बरा था तब मैं नहीं करता तब मैं बस स्किप कर देता हूँ यह चीज मेरी कमजोरी है इस चीज को मुझे ठीक करना है वे विल ट्राय बेस्ट तो इंप्रूब एवरी देई फिलाल थोड़ा सा रेस्ट कर लेते हैं सुबा सुबा नेंद कुलता है नीज सुबा सुबा आख ठीक से नहीं कुलता है तो वर्काउट कैसे होगा अरे यार यह शोर से लावा फिर से चालो हो गया सुबा सुबा आख ठीक से नहीं कुलता है तो यह वर्काउट कैसे होगा यही तो चैलेंज है इसी को तो अबरकम करना है lets go यार यह बाहर नहीं किस चीज कहतना शोर है पर वर्काउट माज़़दार था तक गया भाई साफ बाई साफ वंडरफुल वोक आउट वंडरफुल फ्रेशनेस नहा लिया पानी का टेंपरेचर अल गुल्ड सब कुछ बराबर मतलब बराबर है सब कुछ तोड़ा साब बालती के लिए अभी बारी है अपने शरीर को प्रोटीन पिलाने की यह हमारा श्रीकर ऐलबर अप्रोटीन इसके पीठेसे कहानि है मैं बता कूंगा ऐसका विडियो वाहि है अपरीद कूंग की रहा हूँ और दिखा विदी इसके देफि principalsा गौरफ तनिज असर का है उन्होंने एक कमपनी लाँच किया है बीस लाइफ उन्होंने प्रोटीन बनने का कुछ ऐसा स्टार्ट आप या फिर ऐसा कुछ बिसनस स्टार्ट किया है तो उसमें मुझे प्रोटीन लाँच किया है बीस लाइफ करके तो उसमें मुझे थोड़ा बहुत डाउट है तो उसके बारे में आगे बात करेंगे फिलाल इसको खतम कर लेते हैं और थोड़ा सा बाहर भी जाना है तो बाहर जाकर बात करेंगे अच्छा टेस्ट करता है कभी जोबी बोईज, गुद मॉर्निंग एव्रीवन, गुद मॉर्निंग फ्रम बैंगलार अभी का पिरोग्राम कुछ ऐसा है कि मैं पाशा को से कॉलेज से लाने जा रहा हूँ एक्चली इसका एक्जाम चल रहा है और बसस चल नहीं रहे उस रूट पे तो आप तो आप तो मैंने सोचा इस वीडियो को क्यों ना मोटो व्लॉक के माध्यम से ही कंप्लेट किया जाए तो प्रोटीन के बारे बात करें तो एक सेगड़ जाओ बड़ी कहावत है या फिर बड़ा स्टेटमेंट है शान्त हो जा मेरे बाई एक बड़ा स्टेटमेंट है जिससे कहते है कि अपने प्रोटीन को जानिए अपने प्रोटीन को परखी अपने प्रोटीन को समझीए ठीक है तो मिस्टर बीस्ट आम सॉरी मिस्टर बीस्ट बोलो तो गौरफ सर ने एक प्रोटीन लांच किया है उन सबसे पहली बात तो उनका जो भी प्रोड़क्ट है वो सिर्फ फैन फॉलोईंग के बेस पे बिखने वाला है ठीक है ऐसा नहीं है कि उनके प्रोड़क का ऑथन्टिसिटी कोई चेकवा करेगा नहीं या फिर कुछ भी ऐसा होगा नहीं अधर उनके प्रोटीन में कोई भी खो विल पे 10 लाक रुपीस इस इस में अगर उनका प्रोड़क्ट फेल हो जाता है तो उनका प्रोटीन है उस पे अगर कोई भी चीज अगर जो प्रोमिस लिखा हुआ है और वह चीज नहीं है उसमें तो अगर आप उसको प्रूफ कर जेते हो कि नहीं है इसमें एफिर कुछ गलत है उसमें तो फीविल पे 10 लाक रोपीज तो यह बहुत अच्छी बात है हरी कमपणी को ऐसे चालेंज इस रखने चाहिए मान लो आपने खरीदा उनको प्रोटीन और आपने यूज किया उसमें आपको कोई डाउट लगा आपने टेस्टिंग कराया और वो चीज गलत न कि क्या प्राब्लम है क्या नहीं है फिर आपको उनके हैड़ कोई अफिस लेकर जाया जाएगा फिर आप उधर जाओगे फिर उदर वापस जो प्रोड़क्ट आपने टेस्ट कराया उसके भी उसका भी और आपके अनुसार से जो भी आप चाहो उस बैच में से एक भी कोई आपको लगता है कोई भी भी स्लाइफ का प्रोड़क्ट करेंगे तो हम आपको पूरी चॉइस होगी कि दुबारा आप सेम बैच में से कोई भी स्लाइफ प्रोड़क्ट चूज करें वह इसलिए क्योंकि तेस्टिंग कराएं कि कुछ लोग ऐसा भी करते हैं अपने किया है आप ऐसे अगर उनको गलत प्रूफ कर तो आपको दसलाफ रुपर देंगे ठीक है जो पॉइंट वाली बात है वह यहीं पर देखो फ्लाइंग बिस ने एक प्रोड़क्ट निकाला जो कि बहुत ही ज़ादा महेंगा है बाकी जो कंपिटीटर्स हैं बाकी जो कंपि प्रोड़क्ट और किया उनके कंपणी से अपने एक मानलो प्रोटीन और किया फिर आपको कुछ एक ताइम बाग आपको ऐसा रिलाइज हुआ कि यह थोड़ा सा गरबढ है मुझे इसमें प्रोटीन में उतना ज़्यादा ट्रस्ट नहीं हो रहा तो मैं इसको टेस्ट करा लिए फिर आप उसको टेस्ट कराओगे गल्ती से या फिर खुदा ना खास्ता उसमें कुछ ना को जैसा खोट निकल आया या फिर कुछ नेगेटिव चीज़े निकल आई या फिर जो प्रोमिस की गई है उसकी लेबल पर कि यह यह चीज़े हैं और वो चीज़े अगर नह लगेंगे ठीक है कि वो लोग देखेंगे फिर आप आप जो वीडियो में प्रूफ भेजोगे उनको ठीक है उसको भी जनता तक पहुंचने में एक टाइम लगेगा तो यह पूरा का पूरा जो प्रसस है इसमें हम लोग मान लेते हैं कि आपको 12-24 घंटे आपको टाइम ल तो कानपूर तो फ्लाइंग की एरिया है ठीक है मान लो अप लखनो से अरे लखनो भी उनका एरिया है मान लो आप गाजियाबाद से डिली उनके headquarter आपको जाना है आप जाने में एक लिएस्ट बहुत मिनिमं पैर मिनिमं टाइम 3-4 घंटे लागें तो इधर आपके होग तो तो आपके हो गए पूरे 29 गंटे यह जो 29 से 30 गंटे हैं क्या यह कम नहीं है पूरा का पूरा जो आपका बैच है एक्जिस्टिंग बैच है उसको चेंज करने में यह आप मुझे बता मेरा पॉइंट यह है मान लो आपने अगर उनका प्रोड़क्ट मंगाया उसमें कुछ गलत निकला आपने उनको कंप्लेन किया उन्होंने आपको क कराएंगे वो लोग वीडियो वीडियो गरा जो आप अगर कुछ डालो अगर नहीं भी टाले तो भी वीडियो प्रूफ तो मांगेंगे कुछ तो दिखाओ हम फोटो अगरा कुछ तो दिखाओ तो वेरिफिकेशन वेरिफिकेशन में आपका कम से कम 2-4 घंटे उधर लग ठीक है फिर आप वहां तक पहुंचोगे बहुत सामने वाला इंसान भी 3-4 घंटे तो लगेगा तो मैं घाजियाबाद का मैं एक एक्जामपल ले रहा हूं ऐसा कोई जरूरी है कि अंसान घाजियाबाद से या फिर पूने से भी आ सकता है मुंबई से भी आ सकता है आसाम स जो होगा आने जाने का वह पूरा का पूरा वह लोग उठाएंगे तो आपको उसमें कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है अगर मानलो आप आसाम से भी जाते हो तो आसाम से भी अगर दिली तक का फ्लाइट देखोगे आप तो तीन घंटे का फ्लाइट है ठीक है तो मैं एक तीन घंटा एक एवरेज लेके चलनो कि आप कहीं भी कहीं से भी जाओगे तो एट लीस्ट तीन घंटे लगेंगे ट्रेविलिंग में ओके चॉबिस घंटे जैसा लग जाएगा आपको कॉन्टाक्ट वेरिविकेशन यह सब कराते कराते ट्राफिक लग गई यह जो टाइम स्टैंप है चॉबिस घंटे प्लस चार पांच घंटे लगभग 29 से 30 घंटे क्या यह टाइम सफिशन नहीं है पूरा पूरा स्टाक चेंज कर देने में जबकि स्टाक चेंज तो भाई आदे घंटे मी हो जाता है यह पूरा पूरा स्टा प्रोटीन आपने जो मंगाया है वह आपका प्रोड़क गलत निकल जाएगा वह लोग आपको क्लेम कर देंगे कि आपने उसमें कुछ मिक्सिंग किया है और आप उसमें गलत ठहर जाओगे यह मुझे थोड़ा बहुत कंसर्णिंग लग रहा है और अरफ सर ने एक और बड़ी से बड़ी छोटे से चुटा हरे कंपनी कि यृसएसे से लेप टेस्टिंग करवा तो इन्होंने सीधा साफ साफ मना कर दिये कि हम लोग लगो लेप टेस्टिंग कराएंगे नीब आप उन्होंने आसे कहा है कि जो भी लग्लत कंपनी होगी वह हमारे वैराउस में सकते हैं कि फिर वहाँ से कोई भी एक सेंपल उठाके ले जाएंगे और उसमें से रेंडम सैंपलिंग में से एक टेस्टिंग होगा और उस टेस्टिंग के द्वारा हमारे प्रोड़क का आथेंटिसीटी आप वह कर होगे तो गॉरॉप सार का अल्रडी इतना पहचान है इतन प्रोड़क्त को लेप टेस्टिंग में पास करा दो आप मेरे से इतने इतने रखम रख लो ऐसा भी तो हो सकता है क्योंकि मान लो उनका प्रोड़क्त 5000 का मिल रहा है वो भी पूरा-पूरा प्रफर दो किलो का नहीं है एक किलो आठ सो ग्राम जैसा है क्या गौरफ सर इतने स्मार्ट नहीं है कि उस चीज को मैनुपिलिट कर दें क्या गौरफ सर इतने अग या नहीं है कि वह इस चीज को पूरा-पूरा इस पूरे खेल को वह अपने हाथ में लेके खेल सकें कि देखो बिस लाइफ का कोई भी प हो जाता है अभी अन्होंने प्रोटीन लांज किया प्रोटीन आउट ऑफ स्का तो यह सब चीजे मुझे थोड़ा सा स्केप्टिकाल लग रहा है यह जो पूरा-पूरा मार्केटिंग इस पूरा-पूरा को बिजनेस सेटप किया गया है यह बहुत जादा डावट फुल है तो मेरे प्यारे भाईो बहनो जनता जनारदन प्लीज इस वीडियो से आप लोग नाराज ना होए आप लोग इस वीडियो के बाद्यम से एक मैसेच समझें कि मैं क्या बताने का ट्राइ कर रहा हूँ कि ऐसे ही अंधा अंधा आप लोग प्रोड़क ना खरी दे प्लाइंग बिस ने जो बाड़ी बनाई है उनका बाड़ी कसम से बहुत अच्छा है यह बहुत ही भैतरी ने बहुत ही सूपर्ब है उनका जो बाड़ी एस्टेटिक से वो मुझे बहुत पसंद है वैसा बाड़ी मेरा ड्रीम है तो वाटि मेरे ड्रीम है वाईसा फीजीक भी कर पाएं हम अभी लेकिन नफ इस और तरह का प्रोटी कर बना बनाया अई सा नहीं है औरा आफ रवच अने जो प्रोटीन पिकर नहीं बनाए अपना बॉडि कब इस अन्हें सारी कमपशन ब्लेज, बिग मसल, इन सारी कंपनीज के प्रोटीन से ही हुआ है, आज जो गौरफ सर अपने वीडियो में बता रहे हैं, आज मैं बता दू कि उनका जो बॉडी है, उनका जो फिजीक है, वो पूरा का पूरा जो ढाचा है, वो पूरा का पूरा ढाचा उन्हीं कंपनीज के बना है, नहीं तो नहीं बन पाता, ठीक है, हाँ, उनका हाड़ वर्क भी है, लेकिन जो प्रोटीन का जो रिक्वार्मेंट होता है, वो उन्हीं कंपनीज के थुरू आजा है, यह थोड़ा बहुत गलत पॉइंट है कि आप किसी दूसरे कंपनी को, आप अपने कंपिटीट प्रोट्ट तो वो लोग उसको रेटिंग देकर उसको एप्रूफ कर देता है, तो यह गौरफ सर का कहना है, तो उसमें उनको एक ऑथेंटिकेशन मिल जाता है, कि हाँ, यह प्रोड़क अच्छा है, लेकिन पॉइंट इस श्री गौरफ जी, आपको क्या ऐसा प्राब्लम ह हो रहा है, वही टेस्टिंग कराने में, आपको आपके प्रोड़क पे क्या ट्रस्ट नहीं है, कि वह बाहर जाकर लेफ टेस्टिंग में पास हो पाएगा, फिर फेल हो जाएगा, अगर आपको कोई धर नहीं है, तो आप उसको भेजें, आप उसको बाहर बेजें, लेफ ट जनता है बाकि जो लोग है आपका जो प्रोड़क्ट यूज़ करेंगी उनको तो नहीं पता है कि वो लोग क्या करें वो दो फैन फॉलोईंग के बेस पो लोग दाड़ादा आपका सामान ओर्डर कर रहे हैं गोरफ सर अगर यह वीडियो अगर आप कभी देखो गया फिर कभ अगवाएं कि without that authentication mark यह प्रोड़क्ट में थोड़ा सा जोल लग रहा है मुझे यह प्रोड़क्ट बहुत ज्यादा महंगा है बाकि competitor company से एक दो हजार रुपे महंगा है तो यह चीज है कि मैं मानलों जो मार्केट में जो अल्रड़ी इतने सालों से अग्विस्टिंग कंप छेपायद से ने प्रोड़क्ट इनी प्रोड़क्ट से सकेट गुख ले इनी फ्रोड़क्ट से यश इनिफ कही सारे जो इन्क्रांसरी जो किसारे जो बाडि बॉन्हें ईन्ही ठोदम 2024 बादध बना रहा है अप अपना अच्छा और आपक आटीन कर रहा है आप जो तो यह आपके प्रोड़क्ट में ऐसा क्या है जो आप इसको करने से बढ़ रहे हो तो जनता जनारदन भाईयो बहनों, मेरा कहना यही है कि बस आप लोग इस वीडियो से नाराज ना होए इस वीडियो से आप लोग ओफेंसिव ना होए मैं यह वीडियो एक common human being के तरफ से बना रहो, मैं यह वीडियो कोई fan following के base पे नहीं बना रहो, मैं यह वीडियो as a fan नहीं बना रहो, I am a huge fan of him by the way, लेकिन मैं यह वीडियो उनके fan, fan के हिसाब से नहीं बना रहो, मैं यह वीडियो as a customer, as a normal human being, जिसको beast life के बारे में कुछ भी मैं बना रहो, so ladies and gentlemen boys and girls, अभी का सिनारियो कुछ ऐसा है कि अभी हम लोग traffic में है और यह traffic चल रहा, ऐसा रुकावर traffic नहीं है, बहुत ही बहतरी traffic है, और आज का मौसम brother and sisters, आज का मौसम क्या मज़ेदार है, पेमेंट करते सामाई आपको यह बहुत महेंगा नहीं लग सकता है क्योंकि 5,000-6,000 उपे बहुत बड़ा बिग दिल नहीं है, लेकिन बुन-बुन से सागर मनता है मेरे भाई, अगर आप 5,000-5,000 करके आप अगर दस लोगों से भी ले रहो तो बहुत 5,000 का दंदा हो जात है, ओके बॉइस, वी और हीर, फेले बताओ, एक्जाम कैसा हुआ, मास्ट किया, देखे-देखे, चले बड़ी आए, मिलते हैं आप से, एक छोड़ी से ब्रेक के बाद, ओके, तो अभी टाइम हो रहा है, शाम के, अल्मोस्ट पांच, तो मैंने पूरे वीडियो में एक ही म बीस लाइफ एक फ्रॉड है, बीस लाइफ एक स्कैम है, तो वाट इस थाट अन दिस, प्लीज लेट मी नो इन दे कॉमेंट्स, मैं यूजूली तो बोलता नहीं हूँ कि मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करो, बट आज के एपिसोड में हम बोलेंगे कि लाइक सब्सक्राइब तो रहन दो, इस एपिसोड को ज़्याद से ज़्याद से शेर करो तकि लोगों तक ये एवेरनेस पहुंचे और हो सके तो ये मिस्टर बीस्ट, फिर मिस्टर बीस्ट, हो सके तो ये फ्लाइंग बीस्ट तक भी पहुंचे और देखने आगी क्या होता है, फ कि अप्पनिदो फूँ प्पनिदो प्पनिदो